तो आज हम डिसकस करने जा रहे हैं आपकी जो केलीडियस को बुक है उसका जो नॉन फिक्षन का जो शेक्षन है उसमें जो लास्ट ऐसे है आपका अन साइन्स फिक्षन बाई आईजाक ऐसीमोफ तो बहुत ही थोड़ा सा आपको समझने वाली चीज है आपके ऐसी स्टोरी टाइप नहीं जो आपको थोड़ा सा जल्दी सी समझ आ जाए ठीक है तो हम इसको आपको आज इस वीडियो लेक्चर में इस चैप्टर की बहुत अच्छे से समरी करवा दूँगा बहुत अच्छे आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी आपको सारे चैप्टर्स और जो आपके जो बुक है के लीडियो इसको बुक है उसको हम कंप्लीट कर रहे हैं दीरे दीर है तो आपको वहाँ पर वैल अरेंज़ड वीडियो मिल जाएगी इंपोर्टैंट क्यूशन आंस्वर से अपर ऑर एक बात बताऊंगा कि जी हम क्लाश 12 इंगलिस कंपलस्री जो सबके लीए कॉमन है जो हर स्ट्रीम का बच्चा पड़ता है ठीक है इंगलिस और हिंदी हमारे कंपलसरी सब्जेक्ट होते हैं तो हंगलिस कंपलसरी का भी जो हम draw डिटेल सले बस है वो इस चैनल पर डिसक आपको इतने अच्छे से बिल्ट कर दूंगा इतने अच्छे से प्रिपेर कर दूंगा कि आप एक्जाम के पास fully confident हो जाओगे और पेपर बहुत अच्छा होगा आपका प्रॉमिस तो अगर आप नए हैं तो आज इस चैनल से जुझे हैं अगर हम क्या important जो sessions होंगे हमारे लिए exam के लिए जो किस तरीके से आपको आंसो राइट करकर आने हैं और board model papers आएंगे हमारे blueprint वगरा उन पर discuss करेंगे आपके लिए motivational sessions लाओंगा मैं कि जिस इस इस इसाब से आपको time table अगरा तो बहुत सारी videos हम बात करेंगे इस चैनल पर तो अगर आप नए है तो आज इस चैनल से जुझे हैं तो चलो अब हम start करते हैं आपके जो chapter है on science fiction अब देखो सुनो science fiction क्या होता है science तो आप समझते हो science technology वगरा लेकिन fiction क्या होता है fiction होता है fiction में क्या होता है तो fiction में क्या होता है stories होती है और novels वगरा कि मतलब कहानियों से related चीज होगी वह fiction के अंदर आती है ठीक है और अपना इस section नॉन fiction है मतलब हमारे यहां पर मतलब इस पर हम ऐसे इस पर बात करेंगे है stories नहीं होंगी यहां पर novels जैसे चीजे नहीं होंगी चीजें stories वगरा novels वगरा और जो कहानियों वगरा होती है तो यह टर्म है जो क्या बता रहे हैं आपके जो author है वह इसमें हमको यह बताएंगा आपका जो chapter है वह दो पार्ट में डिवाइड है एक तो pre scientific वाला है और then the universe of science fiction यह चीज है तो दो section है तो हम आपको इस दोनों को इंक्लूड करके आपको यह जो इस chapter की जो summary है वह बहुत अच्छे से समझा दूँगा बस प्लीज आप attentively मेरी बात अराम से सुनेगा ध्यान से सुनेगा ठीक है तो बता रहे हैं कि जो इस science fiction है पहले तो आपको science fiction में समझा दूगी एक बाल कि science fiction होता है जिसमें मतलब science के elements होगे और हमारे को stories मिलेगी उस चीज की अब science fiction मेरी बार आप देखो कि YouTube पर कुछ इस तरीके की movies है कुछ इस तरीके के कुछ यूटुबर्स हैं जो videos बनाते है science fiction based तो वह इस तरीके की होती है जिसको देखकर हम wonder feel करते हैं यार जैसे अभी recently जैसे अवतार movie है वह भी science fiction movie है समझ मैं आपको जिसमें बहुत खत्रना graphics होती है बहुत शांदार editing होती है हम देखके एकदम wonder feel करते हैं कि यार यह क्या है हाना समझ के आप तो यह वाली चीज जो होगी ना इसको हम science fiction कहते हैं और यह लोग कुछ movies में दिखाते हैं कई लोग लिखते हैं और कई लोग कि मतलब videos और बनाते हैं समझ में आपको तो यह जो चीज है आ गई समझ में तो science fiction यार इसको देख इतना ज़्यादा wonder feel करना कोई normal चीज है तो उस normal चीज को इतना ज़्यादा attractive वाना दिये जाए इतने ज़्यादा elements जोड दिये जाए science के थ्रू technology के थ्रू जिससे हम एकदम देख यार समझ में आगई वह वाली सीज है तो पहले बात करें कि pre scientific एरा पे तो science fiction तो अब तो आ गया काफी सामय हो गया science fiction को अपने को लेकिन जब science fiction नहीं था pre scientific जब time था तब क्या था तो एक बार आपके जो ऐसे में बताते हैं कि यह जो 1800 में जो industrial revolution हुआ था ना revolution हुआ था मतलब आप हिंदी में पढ़ते हो ना ओध्योगी करांती अठारविश अथापदी की ओध्योगी करांती जिसमें बहुत जादा टेक्नोलोजी का और ओध्योगी करन वगरा जो चीजे होते हैं ट्रांसपोर इंपोर्ट मतलब ही जो चीजे हैं तो बहुत साथ से ही जो science fiction की शुरुवात हो गई थी अपने मतलब universe में अपने world में ठीक है समझ भागे आपको तो यह चीज बताना चाहरा है आपके author तो यह बताते है कि अब ही तो हो गई लेकिन इससे पहले जब क्या था इससे पहले चीजे बहुत जादा complicated थी मतलब लोग अब पह पुरानिक कथाएं होती थी कुछ beliefs होते थे कुछ myths होती थी कुछ legends होती थी कुछ ancient stories होती थी समझ में रहा है मैं जो जो कह रहा हूँ आप please मेरे बात को ध्यान से सुनेंगे और फिर समझेंगे तो अभी तो science fiction है अब तो हम चीजों को science के थू समझ लेते हैं technology के थू समझ जान जाते हैं चीजों को लेकिन उस टाइम पर क्या था उस टाइम पर यार उस टाइम पर यार उस टाइम पर यह चीज believe करते थे, विश्वास करते थे और वो superpower क्या थी भई मतलब main क्या थी वो superpower God मतलब जो कुछ हो रहा है वो God कर रहे है अगर अच्छा हो रहा है तो बगवान की हमारे पे कृपा है अगर बुरा हो रहा है तो किसी कोई हमारे को किसी पाप की सजा मिल रही है, कोई जो शैतान है, डेविल है, वो हमारे पे परकोप कर, उसका परकोप हो रहा है समझ में आगी इन चीजे में आपको जो कहना चारा हूँ, चीजों को समझने की खुशिश करना ठीक है, तो उस्टाइन कहता लोग थे ना, जो उनका सूपर पावर्स पे ज़्यादा बिलीव था यारी, सूपर पावर्स होती है और मतलब सूपर वाव में लिए कि एक ऐसा सूपर हूमन है सूपर हूमन है, मतलब गॉड, ओके जो इन चीजों को कंड़क्ट करता है, चलाता है चीजों का अगर बहुत चीज़ बारिश हो रही है तो बगवान महरबान है, बगवान हमसे परसन है, और अगर सूखा पढ़ रहा है, बाड़ा रही है तो बगवान हमसे नाराज है और किसी शैतान जो डेविल है उसका हमारे पर परकोप पढ़ रहा है वो इस तरीके से हमारे से बदला ले रहा है तो ये चीजे समझने की कोशिश करने एक धारना है टाइप होती ही ना पूरान टाइप की तो वो वाली चीज थी है तो भगवान को खुश करने के लिए ये लोग क्या करते थे अगर भगवान उनकी मनों कामना पूरी नहीं करते थे तो क्या होता था कि ये ब्लेम करते थे जो करने वाला होता है ना कि भई आपने पूजा अच्छे से नहीं करी आपने परशाद उनकी पसंद का नहीं चड़ाया आपने जो भी प्रोसेस करते हैं वन अच्छे से नहीं किया, आपने बोग लगाने में कोई दिक्र कर देखी, समझ में आगे आपको, तो यह चीजें हुई, तो यह चीजें मानते थे पहले, और फिर क्या हुआ, साइन्स का जैसे जैसे आगमन हुआ, साइन्स विक्ष्ण जैसे डवलक हुआ, तो यह चीजों है मतलब फोड़े समय बादencies, विन्टर सीजन आ जाएगा, समर आ जाएंगी जो स्प्रिंग आ जाएगी प्रकर्ती एगी कि लगामन है कि बारिश होगी तो तो नेजर है उसको मानता है कौन साइन्स विक्षन तो फिर आपके सी महीं बता रहे हैं आपके जो साइन्स का प्रयोग करकर इचुझ लॉज अफ नेजर को इतना जान जाते हैं कि ये नेजर को करने ये पा सकते हैं, मतलब यह इतना जादा साइन्स को समझ लेते हैं, जान लेते हैं, तो इनको क्या करते हैं, कि इनको मैन्यूपुलेट करना सीख जाते हैं, कि नेचर को, मतलब समझने की कोशिश करना, साइन्स इतनी तरक्की कर रही है, अब देखो, बाहर आ रही है, बारिश आ तो यह लोग तो क्या करते थे इस तरह मैंने आपको डिफरेंस बता दिया लेकिन साइन्टिस्ट अपना साइन्स वाला दिमाग लगाते थे कि यार कि बहुत समय से मतलब बारिश नहीं आई है मतलब टेंप्रेचर बढ़ रहा है काफी समय से यहां पर जो सॉयल इरोजन हो र युग है इसमें जो साइन्टिस्ट होते हैं वो साइन्स को बहुत अच्छे से समझते हैं लॉज अफ नेचर को बहुत अच्छे से समझते हैं और फिर लॉज अफ नेचर को इतना अच्छे से कि तो साइन्स के तुरू वो कंट्रोल कर लेते हैं नेचर को मतलब अच्छे स सम хлama लेते हैं और बता देते हैं और पूरवा नुमान में लगाते हैं आज कि भाई तीन दिन बाद बारिश आने वाल है क्या है साइनस ही तो है । एंडली है इतंब इदनी ज्यादा बढ़ चुकी है तो यह पूरवा नुमान वो बताना चाह रहे हैं कि pre-scientific era में ये चीज़े होती थी और फिर वो जो myths, legends और ancient stories होती थी और इनका और ये जो अब scientist है इनका ये एक चीज कॉमन थी क्या ये विश्वास करते थे चीजों में मतलब इंगे लोग उस तरीके से विश्वास करते थे God में और डेविल में ये लोग laws of nature और प्रकरती के बारे में और अपने जो science and technology उसमें विश्वास करते थे ठीक है उस टाइम ये जो उस टाइम जो लोग थे वो ancient stories आप भी सुनते होंगे कुछ कहानिया वगरा फिर उन पर ही बिलीव हो जाता है अपने को तो उस टाइब के लोग इस तरीके के होते थे ठीक है और फिर आमको कुछ बता दिया जाए कि ये विश्वास होते हैं ये दाड़नाए हैं तो हमको उसी के अनुरूप चलना पड़ लोगों की जो जो लिखते हैं जो लोग मतलब लिखना भी एक टर्म भी हो चुकिए आज राइटिंग फॉर्म में भी लिखा जाता है साइन्स फिक्शन ओके तो उन पर बिलीव करते हैं पढ़ते हैं अध्यान करते हैं टेकनोलोजी को इतना ज़ादा एडवांस कर दिया ह तो चीजों को एक तरीके से मिजर कर सकते हैं माप सकते हैं तो यह चीज आपको समझने की बहुत जादा आवशकता है तो यह चीज जो है आपके जो ऑथर है ऐसी मौ उन्होंने बताने की कोशिश करी है आपके इस चैप्टर में जो फर्स्ट शेक्शन है ना उसमें यही च साइन्स फिक्षण इस हड़ जगह है, साइन्स फिक्षण की बेसिकली एक चीज है कि किसी नॉर्मल चीज को आप इतना ज्यादा एक्सप्रेस करो, इतनी ज्यादा रिफ्लेक्टिव तरीके से दिखाओ, जैसे मुवी आजकल साइन्स फिक्षण बेस्ट मुवी होती है, यू इसनी बना दी जैए, वैसे नेचुरल स्पोर्ट नॉर्मल तरीके से खेला जाता है, फिर मतलब और स्पोर्ट स्टोरी को अगर कन्वे खरना हो बताना हो तो उसमें बहुत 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 ग्राफिक्स, मतलब बता दे कि जैसे बैग्राउंड चेंज कर दे, ओके बैग्रा बेसिकली हम देखते हैं जानवर पेड़ पत्ते होते हैं और चीज़ होते हैं तो हम देखें उसमें हमको साइंस विक्षन के थूरू अगर देखेंगे तो हमको दीखेगा इस तरीके से हमको दर्शाय जाएगा कि वह रोबोट है और जो पेड़ पौदे हैं वह अलग परक घर अलग जातो हैं तो ही बताने के कोशिब करें फिर आपके जो आओसर हैं वह एक वित्त का नाम लेते हैं जॉन डबू सकते हैं दिखा सकते हैं ठीक है यह चीज बताते हैं वो कि इसका लेवल बहुत जादा है और यह बहुत जादा वरिश्त्रित है बहुत जादा विशाल है फैला हुआ है ओके बताते हैं यह चीज बता रहे हैं इन्होंने बता यह चीज और फिर यह कहते हैं यह रियलिस्टिक होता है fantastic element मतलब इसमें possible things होती है और impossible things होती है impossible things को भी possible way में दिखा दिया जाता है realistic होते है fantastic mode होता है इनका समझ महारा आपको यह चीजे कुछ चीजे बताई उन्होंने की science fiction में यह यह चीज होती है हमको देखने को मिलती है ठीक है okay फिर आपके जो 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 यह Campbell है इन्होंने एक तरीके से का कि जो science fiction mystery होती है यह भी एक term है कि science fiction mystery है उसको दिखाना उसको लिखना यह बहुत जादा impossible है यह तो हो यह नहीं सकती science fiction तो बहुत वाश्ट है बहुत जादा विशाल है बहुत चरीके से लेकिन आप science fiction mystery नहीं लिख सकते हो अब यह क्या चीज है मतलब mystery यह नहीं रहस्य होता है तो science fiction आगे ही science fiction है कूब जादा elements होंगे कूब जादा confusing stories होंगी उसमें आप mystery और डाल दो मतलब इस तरीके की रहस्यवादी चीज़े डालो detective टाइप की और फिर अगला तो समझ से बाहर हो जाए तो जौन केम्पबल कहते हैं कि यह चीज तो बिलकुल नहीं है यह कोई कर ही नहीं सकता है कि science fiction में mystery elements जोड़ देना ठीक है फिर आपके ऐसी मोग जो आपके author रही है इनके तर्क में इनको कटाक्ष करते हुए कहते हैं कि भई ऐसी चीज़ उन्होंने गलत कही है उन्होंने इस चीज़ गलत कही है कि science fiction mystery को लिखना आसान मतलब impossible ही है आसान नहीं है ठीक है तो कहते ह कि भई ऐसी कोई बात नहीं है science fiction mystery लिखी जा सकती है अब देखो science fiction मैंने बता दिया आपको क्या होता है तो उसमें mystery और डाल दी जाए भई बहुत जादा mystery बना दिया रहे है से माई बादा कोई भी चीज आपको बता ही जा रही है detective type से और उसमें आपको फिर को यार murderer कौन है तो उस तरीके से आपको पता नहीं पास साथ दस लोगों पर शक करवाया जाए इसको कहते है suspense create करना समझ महीं आपको तो यह mystery डालना मतलब चीजों में आज के टाइम पर इतना कठिन नहीं है ठीक है तो कहें कि science fiction हो गया बहुत अच्छे से fiction चल रहा है supernatural powers दिखाई जार यह जाए पांस से दस लोग है इन में से कौन हो सकता है तो फिर आप अपना दिमाग लगाओगी कि यह हो सकता या यह हो सकता है समझ महीं आपको तो mystery भी डाली जा सकती है ऐसा कुछ नहीं है ओके फिर आपके बतारे कि तो आपके आशी महीं बतारें कि science fiction लिगते समय है science fiction mystery जिससे लिखते समय हमको यह चीजे ध्यान रखनी चाहिए आपक यह बता रहे हैं जो अधर है कि भाई हमको को क्लूस देने चाहिए जिससे अगला चलो देखो आगे साइंस विक्षन समझने में देर लगेगी और फिर मिष्ट्री ओर डाल दी डिटेक्टरी टाइप चीजे तो फिर अगला तो पागली हो जाएगा कुछ समझ भी ने आएगा उसको चाहे वह पढ़ रहा हो चाहे वह मूवी दे यह बनाना चाहिए ठीक है तो यह चीजे बता रहे हैं कुछ पॉइंट्स बताएं उन्हों की इस इन चीजों का ध्यान लखना चाहिए ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड ज्यादा ऐसा मिश्टिरियस ही नहीं बना देना जिससे अगला ऐसा हो जाएं तो कुछ-कुछ चीजे बताईएं ठीक है और फिर बाद में एंड करते हैं कि जॉन केंपल जो व्यक्ति उनको कटाउस करते हुए कि आपने कहा कि साइन्स फिक्शन मिश्ट मिश्ट्रीज के एक्जामपल दे हैं कि देखो ऐसे राइटर मैं भी मैं भी साइन्स फिक्शन के दो राइटिंग्स है मेरी जैसे दने कीडिसन एक तो एक और आपकी बुक में ठीक है तो बता रहे हैं वो कि देखो भई ऐसा नहीं है कि मुश्किल है देखो मैंने खुद साइन्स फिक्शन मिश्ट्रीज लिख रखी हैं और तो और जो वर्ल्ड में और जो पोईट्स हैं और जो राइटर्स हैं वो भी आजकल साइन्स फिक्शन मिश्ट्रीज लिखते हैं कोई डायरेक्टर करता है चीजों को मूवी के थ्रू दिखाता है और कोई लिखता है त फिर आपके chapter को complete खतम कर दिया गया है आपकी writer द्वारा तो होप करता हूँ आपको यह जो chapter है यह बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा प्लीज अगर नहीं आया हो तो एक बार फिर से इस वीडियो को देख लीजे मैं पूरे guaranteed हूँ आपको यह चीज़ समझ आ जाएगी यह आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा यह chapter बस जो मैंने कही चीज़े उनको प्लीज एक बार दिमाग को शांत करके और चीज़े ना चला के एक बार समझने की कोशिश करोगे ना आप तो मैंने बहुत अच्छे सा आपको जो समरी है वो इस chapter की बता दी है hope करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी कोई भी doubt हो कोई भी क्यूरी हो आप comment section में मुझसे आज कर जकते हैं किसी भी तरीके की ठीक है description में अपने telegram channel उसको भी अगर आप जॉइन करना चाहो तो कड़ सकते हैं कोई भी क्यूरी आप बता सकते हैं अगर आप नए है तो आज इस channel से जुझा क्यूंकि हम बहुत ही अच्छे वे में हमारी board के लिए preparation कर रहे हैं ठीक है एक बार फिर से इस summary को देखिए देखिएगा next video lecture में हम इसके question answer पर बात करेंगे तो question answer देखिएगा यह chapter देखिएगा आपका जो chapter है वह सच्छे से आपको clear हो जाएगा याद हो जाएगा अच्छे समझ आ जाएगा ठीका जी मैं विलूंगा आपसे फिर एक नए next video lecture में बने रहिए मेरे साथ thank you very much